हेलो my dear student, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया, एकदम बढ़िया रहना चाहिए। देखिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, Class 12th Hindi का जो है चैप्टर नंबर 7 का है, जिसमें से आप लोग को 5 से 6 ऑब्जेक्टिव Exam में प्रत्येक वर्ष पूछा जाता है। छोटा सा वीडियो है ये, सभी वीडियो सभी चैप्टरों का जो है प्लेलिस्ट आप लोग को बना दिया गया है। तो जगदीश चंद्र माथुर जी इसके लेखक है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। क्या कह रहा है एक नंबर में, ओ सदानीरा किस विद्या के अंतर्गत है? तो वो है निबंध। क्या है, कौन सा विद्या है? तो निबंध है। नेक्स्ट क्या कह रहा है मेरे प्यारे स्टूडेंट, ओ सदानीरा निबंध के निबंधकार का नाम बताइए। तो ये जगदीश चंद्र माथुर है, याद रखेंगे। आगे क्या कह रहा है मेरे डियर स्टूडेंट, जगदीश चंद्र माथुर का जन्म कब हुआ था? तो जगदीश चंद्र माथुर का जन्म जो हुआ था 16 जुलाई 1917 को हुआ था। 16 जुलाई 1917 को हुआ था। आगे क्या कह रहा है मेरे डियर स्टूडेंट, ध्यान देंगे कि जगदीश चंद्र माथुर का जन्म कहाँ हुआ था? तो जगदीश चंद्र माथुर का जन्म जो हुआ था मेरे डियर स्टूडेंट, शाहजहाँपुर उत्तर प्रदेश में हुआ था। शाहजहाँपुर उत्तर प्रदेश में हुआ था। आगे क्या कह रहा है, जगदीश चंद्र माथुर का निधन कब हुआ था? तो जगदीश चंद्र माथुर का जन्म जो है हुआ था आप लोगों को कब हुआ था? तो 14 मई 1978 को हुआ था। 14 मई 1978 को हुआ था। आगे क्या कह रहा है, बहुजन संप्रेषण के माध्यम पुस्तक किसने लिखी? तो बहुजन संप्रेषण के माध्यम जो है पुस्तक जो लिखे थे उनका नाम है आप लोग को जगदीश चंद्र माथुर। क्या है नाम? जगदीश चंद्र माथुर। नेक्स्ट क्या कह रहा है मेरे डियर स्टूडेंट, मन कैसे ताल है? तो मन जो है कैसे ताल है? तो मन जो है आप लोग याद रखेंगे मेरे डियर स्टूडेंट, वह जो है गहरे और विशाल ताल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या कह रहा है मेरे डियर स्टूडेंट, चौर कैसे ताल है? चौर जो है कैसे ताल है? तो चौर जो है मेरे प्यारे स्टूडेंट वो उथले है। कैसे है? उथले है। नेक्स्ट क्या कह रहा है, जगदीश चंद्र माथुर को कौन सा पुरस्कार नहीं मिला था? तो जगदीश चंद्र माथुर को जो है कौन सा पुरस्कार जो है मेरे प्यारे स्टूडेंट नहीं मिला था? तो वो भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला था। आगे क्या कह रहा है मेरे डियर स्टूडेंट, आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहाँ पर ध्यान देंगे, कौन सी एकांकी जगदीश चंद्र माथुर ने नहीं लिखी थी? तो कौन सी एकांकी जगदीश चंद्र माथुर ने नहीं लिखी थी? तो वह था आप लोगों को कौन था मेरे प्यारे स्टूडेंट? बहुत बढ़िया, एकदम शानदार आंसर किए हैं, आषाढ़ का एक दिन और लोहा सिंह, ये नहीं लिखे थे। आगे क्या कह रहा है मेरे प्यारे स्टूडेंट, कह रहा है कि परंपरा, परंपराशील नाट्य पुस्तक किसने लिखी थी? तो वो लिखे थे जगदीश चंद्र माथुर ने लिखे थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या कह रहा है, आगे कह रहा है मेरे डियर स्टूडेंट, क्या कह रहा है, वसुंधरा भोगी मानव और धर्मांध मानव, है ना, एक ही सिक्के के दो पहलू है, यानी कि एक ही सिक्के के दो पहलू है, किस पाठ में आया है? तो यह आया है मेरे प्यारे स्टूडेंट, याद रखेंगे सभी लोग, ठीक है ना, यह याद रखेंगे मेरे डियर स्टूडेंट। 11 नंबर हो गया है ना, एक सेकेंड, ये लगता है दूसरा चैप्टर का आ गया है।
दस के बाद ग्यारह, ग्यारह हो गया है, ग्यारह के बाद आप लोगों को बारह। चलिए ठीक है, तो ये बारह नंबर हो जाएगा आप लोगों को। कौन सा पाठ का है? तो ये है आप लोगों को याद रखेंगे मेरे प्यारे लाल, ओ सदानीरा। कौन में है? ओ सदानीरा का है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्या कह रहा है सो देखिए, कह रहा है तेरह नंबर में, ओ सदानीरा जगदीश चंद्र माथुर रचित किस पुस्तक से संकलित निबंध है? तो यह जो है आप लोगों को कौन सा पुस्तक से है? तो यह जो है आप लोगों को बोलते क्षण से है। नेक्स्ट क्या कह रहा है मेरे डियर स्टूडेंट, ओ सदानीरा किस नदी को निमित्त बनाकर लिखा गया है? तो ओ सदानीरा जो है किस नदी को निमित्त बना करके लिखा गया है? तो वो गंडक नदी को। आगे क्या कह रहा है मेरे प्यारे स्टूडेंट, कह रहा है कि धांगर शब्द का अर्थ ओराव भाषा में क्या है? तो धांगर शब्द का अर्थ ओराव भाषा में क्या है? तो वो है आप लोगों को भारे का मजदूर। क्या है? भारे का मजदूर। आगे क्या कह रहा है मेरे डियर स्टूडेंट, कह रहा है कि चंपारण में गांधी जी ने, गांधी जी के चमत्कार की कथा किसने लिखी? तो जंग, ए, कौन लिखे थे? तो वो लिखे थे, आप लोग याद रखेंगे मेरे प्यारे लाल, एकदम करेक्ट आंसर हो जाए राजेंद्र प्रसाद ने। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। कह रहा है किस पाठ में आया है? कैसी चंपारण की यह भूमि मानो विसमृद्धि के हाथों अपनी बड़ी निधियों को सौंपने के लिए प्रस्तुत रहती है। बताइए क्या हो जाएगा आप लोगों को? तो वो हो जाएगा आप लोगों को ओ सदानीरा। आगे देखिए क्या कह रहा है मेरे डियर स्टूडेंट, कह रहा है कि वैशाली महोत्सव का प्रतिवर्ष आयोजन किसने प्रारंभ करवाया? तो किसने प्रारंभ करवाया? तो वो करवाए थे जगदीश चंद्र माथुर ने। चलिए आगे बढ़ते हैं मेरे डियर स्टूडेंट, आगे क्या कह रहा है? आगे कह रहा है कि शिक्षा का उद्देश्य यह होगा कि बच्चे ऐसे पुरुष और महिलाओं के संपर्क में आए जो सांस्कृतिक हो और चरित्रिक, जिनका निस निस हाँ निष्कलुष है ना, लुस हो। यह किसने कहा? तो यह कहा था आप लोगों को, कौन कहा था? तो वो कहा था आप लोगों को मेरे प्यारे स्टूडेंट, याद रखेंगे, ठीक है, वो कहे थे महात्मा गांधी। आगे कह रहा है आ, आज का लास्ट क्वेश्चन है, इसका पीडीएफ लेना है तो आप लोग लास्ट तक जुड़े रहे, फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। वर्तमान शिक्षा पद्धति को तो मैं खौफनाक और हे मानता हूँ। छोटे बच्चों के चरित्र और बुद्धि का विकास करने के बजाय यह पद्धति उन्हें बौना बनाती है। किसके विचार है? तो यह विचार किसके है? तो यह है महात्मा गांधी का। और देखिए आप लोगों को अगर VVI क्वेश्चन आंसर चाहिए तो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉन्टैक्ट नंबर दे दिया गया है। साथ ही साथ अगर आप लोग चाहते हैं कि इम्पोर्टेंट और VVI क्वेश्चन चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए। चलिए मैं बताता हूँ कैसे पीडीएफ डाउनलोड करना है सभी विषयों का।
तो आप लोगों को सभी विषयों का पीडीएफ नोट्स डाउनलोड करने के लिए गूगल या क्रोम पर सर्च करना होगा study syllabus, ठीक है। जैसे ही study syllabus आप लोग सर्च करेंगे तो आप लोगों को ऐसा इंटरफेस आएगा, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद मेरे प्यारे स्टूडेंट ऊपर की स्क्रॉल करना है और यहाँ से आना है चैप्टर बाय चैप्टर, या यहाँ से आना है चैप्टर बाय चैप्टर, यहाँ डेली टेस्ट, यहाँ टेंथ का है और यहाँ पर क्वेश्चन बैंक आप लोगों को मिल जाएगा, यहाँ पर न्यू अपडेट है, सभी चीज़ें मिल जाएगा। जो चीज़ में एंट्री मारना है मारिए, एकदम पीडीएफ नोट डाउनलोड कीजिए। तो चलिए मेरे प्यारे स्टूडेंट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इतना ही पर आप लोग जल्दी जल्दी आइए और एक एक लाइक कीजिए, अपने फ़ायदे के लिए सब्सक्राइब कीजिए। इतना ही पर जय हिंद, जय भारत।